Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, आज की वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप अपने बच्चे के लिए Toy ख़रीदने जा रहे हैं ना, तो आपको किन बातों का ध्यान देना है और क्यों देना है। तो सबसे पहली बात, अगर आपका बच्चा बिल्कुल छोटा है तो आप उससे के लिए जो Toy ख़रीदेंगे वो रेशे वाले ना हो, फ़र वाले ना हो या फिर रोएँदार ना हो। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि छोटे बच्चों को अक्सर लोग टेडी बियर ख़रीदते हैं या फिर मंकी, टाइगर, इस टाइप के बहुत सारे Toy ख़रीद के दे देते हैं। लेकिन इससे होता क्या है कि जब बच्चा छोटा होता है ना, तो वो उसको खेलते समय नोचने लगता है। तो उससे खींचने से क्या होता है कि उसके हाथ में उसके रोएँ, बाल, फ़र जो होते हैं वो चिपक जाते हैं और वो उसे या तो उसको मुंह में हाथ डालता है तो चला जाता है या फिर उसके नाक, आँख, कान कहीं भी जा सकता है, जो बच्चे के लिए सही नहीं होता है। दूसरी चीज़, आप अपने बच्चे के लिए जब भी Toy ख़रीदेंगे तो कोशिश करिएगा कि वो साउंड वाले ना हो और लाइट वाले ना हो। इससे क्या होता है कि बच्चा अपना एक चीज़ पे कंसंट्रेट नहीं कर पाता है और उसका कंसंट्रेशन लेवल जो होता है वो डाउन होने लगता है धीरे धीरे, अगर उसको कंटिन्यू बच्चा यूज़ करता है तो। ये ऐसे होता है क्योंकि जब बच्चा उसको बजाएगा ना तो उसको उसमें जो साउंड्स होते हैं वो हमेशा वेरिएबल होते हैं, तो वो एक साउंड को नहीं सुनता है। अभी दूसरा बजाएगा फिर चेंज कर देगा, दूसरा अगला बजाएगा, फिर उसको तुरंत चेंज करेगा। इससे क्या होता है, वो एक चीज़ पे कंसंट्रेट नहीं करता है। यही वजह होती है कि हम कह रहे हैं कि आप साउंड वाले और लाइट वाले चीज़ें या फिर Toy उसे नहीं देंगे। अगर आप उसको गिटार दे रहे हैं, पियानो दे रहे हैं, आपका बच्चा अगर बड़ा है और आप उसको ऐसे Toy ख़रीद के दे रहे हैं तो भी आप अपने बच्चे को ऐसे ही बेवजह उसको बजाने के लिए, टाटा टाटा करने के लिए नहीं देंगे। उसको जब भी आप देंगे बजाने के लिए तो साथ में आप बैठेंगे और ऑनलाइन बहुत सारे ट्यूटोरियल हैं, आप खुद अगर आपको नहीं आता तो भी आप उससे लर्न करिए, सीखिए, तब अपने बच्चे के साथ थोड़ा सा टाइम दीजिए, भले ही थर्टी मिनट ही हो, लेकिन बच्चे के साथ बैठेंगे तो वो प्रॉपर वे में उसको बजाना सीखेगा। अगली चीज़, आप जब भी बच्चे को, छोटे बच्चे को Toy ख़रीदते हैं ना, तो मैक्सिमम लोग उसको छोटे बच्चों के लिए झुनझुना ख़रीद लेते हैं, जो बिल्कुल सेफ़ नहीं हो लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि वो बच्चों के लिए सेफ़ नहीं है, क्योंकि उसमें बहुत से छोटे-छोटे दाने होते हैं, मार्बल्स के टुकड़े होते हैं, जो बच्चे खेलते खेलते समय उसको पटक दें तो वो टूट सकता है और उसमें से वो दाने बाहर आ जाते हैं। तो हो सकता है कि आप अगर आपने कभी ध्यान नहीं दिया और बच्चे ने उठा कर उसे मुँह में डाल दिया, क्योंकि बच्चों के सामने जो चीज़ होती है वो हमेशा कोई हर चीज़ को अपने मुँह में ही ले जाते हैं। तो कोशिश करिएगा कि बच्चों के लिए ऐसे Toy बिल्कुल नहीं ख़रीदेंगे। अगली चीज़ जो है कि अगर आप Toy ख़रीदने जा रहे हैं ना, तो अपने ये सोचिएगा कि इस Toy को अगर हम ख़रीद रहे हैं तो बच्चे को इससे हम क्या सिखा सकते हैं। ये नहीं कि बच्चे ने ज़िद किया मैंने ख़रीद के दे दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप बच्चों के लिए Toy ख़रीदने जा रहे हैं तो रबड़ वाले बहुत सारे Toy आते हैं, वो ख़रीदेंगे तो बच्चे उसे तोड़ेंगे भी नहीं, वो बेकार भी नहीं होता है और उससे बच्चे बहुत कुछ सीख भी सकते हैं अगर आप उसका सही सिलेक्शन करते हैं तो।
मेरे कहने का मतलब कि आप टॉय ख़रीदिए तो फ्रूट के टॉय ख़रीद लीजिए, वेजिटेबल्स के टॉय ख़रीद लीजिए, या फिर ऐसे कोई गेम है उस चीज़ का टॉय ख़रीद लीजिए, या फिर एनिमल्स के, बर्ड्स के बहुत सारे टॉय आते हैं। आप अगर मार्केट में नहीं मिल रहा है तो आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं, सब चीज़ें अवेलेबल हैं, बस आपको सही सिलेक्शन करना है। अब ये सोच रहे होंगे कि अगर ये सारे टॉय हम नहीं ख़रीदे तो हम क्या करें, तो आपको इसी टाइप के टॉय ख़रीदने हैं। और एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा, आप जब भी रबड़ वाले टॉय ख़रीदने जा रहे हैं ना, तो उसमें भी बहुत सारे केमिकल्स होते हैं जो बच्चे, अगर छोटे बच्चे के लिए आप ख़रीद रहे हैं तो वो बच्चे मुंह में डालेंगे जो उनके लिए ठीक नहीं होगा। तो उसके पीछे एक लेबल लगा होता है, वो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि उस लेबल पे लिखा होता है कि किस एज के बच्चे के लिए ये टॉय है, क्योंकि कंपनी वाले भी बिल्कुल छोटे बच्चों के लिए वैसे टॉय नहीं बनाते हैं जो उनके लिए अच्छा ना हो। तो इंस्ट्रक्शन ज़रूर पढ़ लीजिएगा या लेबल पे जो इन्फॉर्मेशन होगी उसे ज़रूर पढ़ लीजिएगा। और अगर आपका बच्चा बहुत बड़ा है ना, तो उसके लिए अगर आप कोई टॉय ख़रीदने जा रहे हैं तो हम रिकमेंड करेंगे कि आप उसके लिए ऐसा टॉय ख़रीदिए जिसमें आप खुद भी इन्वॉल्व हो सकें। जैसे उसके लिए आप चेस ख़रीदिए, कैरम बोर्ड ख़रीदिए, बैट बॉल ख़रीदिए, पापा लोग उसके साथ खेल सकते हैं बच्चे के साथ, और बास्केट बॉल ख़रीदिए। ये सब चीज़ें अगर ख़रीदते हैं आप तो बच्चे के साथ आप खुद भी टाइम स्पेंड कर सकते हैं और बच्चे को भी अच्छा लगेगा। इस तरह से आप क्वालिटी टाइम बिता सकते हैं अपने बच्चे के साथ, और ये आपके लिए एक स्वीट मेमोरी बन जाएगा इन फ्यूचर कि आप कहेंगे कि मैंने अपने बच्चे के साथ ऐसे ऐसे गेम खेले हैं। आपका बच्चे को भी अच्छा लगेगा, जब वो बड़ा होगा तो ये कह सकता है कि मेरे पेरेंट्स ने मेरे साथ ऐसे ऐसे टाइम स्पेंड किया था। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी इन्फॉर्मेशन, कैसी लगी ये वीडियो, आप मुझे लाइक और कमेंट करके बताइएगा। और आपको और भी इस टाइप की वीडियोस चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you and thanks for watching.